हेलो, आज हम इस वीडियो में माउस की टाइप्स के बारे में जानेंगे। Types of mouse. तो पहला है mechanical mouse, दूसरा है optical mouse और तीसरा है wireless mouse. इनको हम आगे डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहला है mechanical mouse, इसको यहाँ पे जानेंगे। इस माउस का आविष्कार सन 1972 में will English ने किया था। mechanical mouse निर्देशों के लिए एक बॉल का इस्तेमाल करता था, इसलिए इसे बॉल माउस भी कहा जाता है। इस बॉल के दाएं बाएं और ऊपर नीचे घुमाया जा सकता था। तो ये देखो, ये जो यहाँ पे दिए गए है ये एक mechanical mouse है। mechanical mouse देखने में ऐसा होता था, इसके नीचे यहाँ पे ये देखो एक बाल लगी होती थी, जैसे जैसे ये घूमती थी वैसे वैसे माउस कार्य करता था। इसके बाद अगला है optical mouse. इस माउस में एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड्स तथा डीएसपी डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग तकनीक पर कार्य करता है। optical mouse में कोई भी वॉल नहीं होती है, इसकी जगह पर एक छोटा सा बल्ब लगा होता है, इसलिए माउस को हिलाने पर पॉइंटर हलचल करता है तथा इसमें मौजूद बटन के द्वारा हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। आजकल इसी प्रकार के माउस का इस्तेमाल होता है। इन्हें एक तार के द्वारा कंप्यूटर से जोड़ा जाता है जो इसे बिजली की आपूर्ति भी करती है। optical mouse इस्तेमाल में आसान होते हैं। optical mouse देखने में ऐसा होता है। इसके बाद अगला है wireless mouse. बिना तार का माउस wireless mouse कहलाता है। इसे कॉर्डलेस माउस भी कहते हैं। ये माउस रेडियो फ्रिक्वेंसी, जिसको आरएफ बोला जाता है, तकनीक पर आधारित होती है, मगर इसकी बनावट optical mouse की तरह होती है, इसलिए इसका उपयोग करने के लिए एक ट्रांसमीटर तथा रिसीवर की ज़रूरत होती है। ट्रांसमीटर तो माउस में ही बना होता है और रिसीवर को अलग से बनाया जाता है जिसे कंप्यूटर में लगाया जाता है। इस माउस को चलाने के लिए बैटरी की ज़रूरत होती है, इसलिए हमें अलग से छोटी बैटरी भी खरीदनी पड़ती है। जो wireless mouse होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको wireless mouse बोला जाता है। तो ये माउस की टाइप्स थी। तो इस वीडियो में हमने types of mouse के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.